गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to my channel. बेटा आज हम करेंगे Class 10th की मैथ्स की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 55, जो कि 13 नवंबर की है। आज की वर्कशीट में हम करेंगे problem based on combination of plane figures, यानी कि जो भी फिगर्स आपने पढ़ी उन सब का कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे आज हम, ठीक है। फर्स्ट है एग्जाम्पल दिए हुए हैं इसमें बेटा, ये एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है कि ये वर्टेक्स है, ए बी सी दिया हुआ है, ट्राइंगल दिया हुआ है, A B B C C A तीनों साइड्स आपको दे रखी हैं और एरिया निकालना है वॉयलेट शेडेड जो है, ठीक है। ये आपका ये साइड साइड में एरिया दिया हुआ है, ठीक है। तो हम कैसे निकालेंगे, ये जो पूरा ट्राइंगल है उसका एरिया निकालेंगे, उसमें से हम ये तीन जो सेक्टर दिए हुए हैं उसको अगर हम मैं माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास ये वॉयलेट कलर वाला एरिया निकल जाएगा। बहुत ईजी है। एरिया ऑफ ट्राइंगल क्या होता है, half into base into height लिख देंगे, ठीक है। One by two into forty eight into height कितनी है यहाँ पे, ट्वेंटी, ये आपका एरिया हो गया। और area of three sector, three sector का एरिया कैसे निकालते हैं, pi r square theta upon three sixty, ठीक है। तो थ्री सेक्टर है तो यहाँ तो आप इंटू थ्री कर दीजिए, ठीक है। या फिर यहाँ थ्री सेक्टर है बेटा, यहाँ एंगल आपका क्या है, आ, एंगल हमें नहीं पता है यहाँ पे, तो यहाँ हम क्या करेंगे, आप थ्री से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं या theta one theta two theta three करेंगे तो भी ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो आपकी मर्जी है, आप यहाँ तो ये लिखिए या फिर थ्री लिख दीजिए, थ्री, थ्री थीटा, ठीक है। जब आप सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू ये आंसर आ जाएगा। सेकंड देखिए, सेकंड भी बहुत ईजी है। ये सर्कल है और ये आपका ट्रायंगल बना हुआ है, ये सिक्स सेंटीमीटर इसकी रेडियस है, ये ट्वेल्व है, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है इसमें, find the area shaded region, ये पूरा शेडेड एरिया का रीजन निकालना है, रीजन का एरिया निकालना है। लेकिन आप बस एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब ये अगर मैं सर्कल और ट्राइंगल का एरिया निकाल के उन दोनों को जोड़ दूँ तो मेरे पास शेडेड एरिया निकल जाएगा। लेकिन ये वाला जो हिस्सा है बेटा, ये दोनों में आ रहा है, ये ट्राइंगल में भी आ रहा है और सर्कल में भी आ रहा है। इसे तो हम एक ही जगह ऐड करेंगे ना, तो हम क्या कर सकते हैं, हम ऐसा कर सकते हैं कि एक तो पूरा सर्कल ले लेते हैं, ठीक है, और ट्राइंगल भी ले लेते हैं, लेकिन ट्राइंगल में से ये जो है सेक्टर इसका माइनस कर देंगे एरिया, ठीक है। ये देखिए एरिया ऑफ शेडेड रीजन कैसे निकलेगा, area of circle minus area of sector, sector minus कर दिया ना मैंने, प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल। चलिए area of circle pi r square होता है, एरिया ऑफ सेक्टर हो गया theta upon three sixty pi r square. ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है, थ्री वन एट्टी होता है, तो ये एक एंगल कितना हो जाएगा, सिक्सटी का हो जाएगा। और ट्राइंगल का एरिया कैसे निकल सकता है, three by four side square, क्योंकि हमें सिर्फ साइड पता है, ठीक है। बेस इंटू हाइट नहीं लगा सकते हम यहाँ पे। यहाँ से जब आप करेंगे आंसर तो आपका आंसर आ जाएगा। थर्ड एग्जांपल देखिए बेटा, थर्ड भी बहुत ईजी है। ये पार्किंग ट्रैक है ये, ठीक है, रेसिंग ट्रैक है, और ये वाला जो ब्लू शेडेड एरिया है आपको इसका एरिया निकालना है। यहाँ पे डिस्टेंस डी जो है हमारा सिक्सटी है, सिक्सटी मीटर इन दोनों के बीच में, ठीक है। और रेडियस क्या हो जाएगा, उसका हाफ हो जाएगा तो थर्टी ले लेंगे। The distance around along the inner edge, inner edge के लिए, तो इनर एज के लिए कैसे निकलेगा, टू एल, टू एल क्यों होगा, ये एल है और ये भी एल है, ठीक है। Plus two into Half into two pi r, ये फॉर्मूला लगा देंगे, यहाँ से वैल्यू निकाल लेंगे तो आपका आंसर ये आ जाएगा। ए, अब जो एरिया ऑफ ट्रैक है, टोटल एरिया ऑफ ट्रैक कैसे होगा, एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ये देखिए ये अंदर रेक्टेंगल बन रहा है, plus area of B F H D, यानी कि बी एफ एच डी ये वाला जो ब्लू पोर्शन है, ठीक है, इसका एरिया प्लस करेंगे, प्लस टू ब्रैकेट में half pi r square minus half pi r square, ये माइनस करेंगे ना दोनों साइड से, ठीक है, जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चंस कर लेते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इजी है, ये रेडियस आपको 14 दिया हुआ है तो ये भी आपका 14 हो जाएगा। जो ब्लू एरिया इसका ब्लू शेडेड जो है उसका एरिया निकालना है, बहुत ही ईजी है। अगर मैं ये देखिए ये आपका ट्रायंगल बन गया, अगर मैं ये पैराक्वाड्रेंट है इसमें से सेमी सर्कल, ये सेमी सर्कल बन गया, इसके एरिया को माइनस कर देती हूँ और ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास ये बच जाएगा, ठीक है। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं, बहुत ही ईजी है। क्या है, रेडियस आपको 14 दे रखा है, इन ट्रायंगल एबीसी मैंने ले लिया है, ये भी 14 हो गया तो ये भी 14 हो जाएगा। यहाँ से क्या होगा बेटा, पाइथागोरस थ्योरम से आप ये निकाल सकते हैं एसी, तो मैंने यहाँ पे एसी निकाला है, मेरा एसी निकला है फोर्टीन रूट टू, ठीक है। अब ये जो है मेरा ये एसी है फोर्टीन रूट टू, लेकिन अगर जब मैं सर्कल बनाऊंगी तो फिर यहाँ सेंटर से तो ये रेडियस होगी हाफ, ऐसे ऐसे ही तो बनेगा सर्कल, तो ये जो हाफ हो जाएगी तो पहले हाँ इसके लिए हाँ, सेमी सर्कल के लिए जो रेडियस होगी वो हाफ होगी एसी की। तो यहाँ पे मैंने वही किया है, इसको देखिए मैंने हाफ कर दिया है रेडियस सेमी सर्कल को, तो सेवन रूट टू हो जाएगा। ट्राइंगल ऑफ एबीसी निकालेंगे, एरिया निकालेंगे तो half into base into height होता है, तो ए बी इंटू ए सी, तो आपका आ जाएगा 98। अब area of A D B A B D C यानी कि इसका, इस क्वाड्रेंट का एरिया हम निकालेंगे, तो ये कैसे निकलता है, theta upon three sixty pi r square, theta हमारा 90 हो जाएगा, यहाँ से आपकी वैल्यू आ जाएगी 154। अब जो शेडेड एरिया है सेमी सर्कल की भी निकालनी पड़ेगी, तो हाफ पाई आर स्क्वायर होता है सेमी सर्कल, वैल्यू पुट करेंगे आंसर आ जाएगा 154। शेडेड एरिया की बेटा अभी मैंने आपको बताया कैसे निकलेगा, एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो है उसका कैसे निकलेगा, पूरा जो ट्राइंगल है एबीसी, ठीक है, plus area of semi circle minus area of sector, ठीक है। तो ये आपका 98 था, plus 154 minus 154, 154 से 154 कैंसिल हो जाएगा, 98 आपका आंसर आ जाएगा। इसको देखिए दोबारा समझ लीजिए, मैं बता देती हूँ। Area of triangle ABC और एरिया ऑफ सेमी सर्कल को जोड़ देंगे। देखिए यहाँ पे area of triangle ABC और इस सेमी सर्कल को मैंने जोड़ दिया तो ये पूरे का एरिया निकल गया। इसमें से मैं अगर, अभी मैं आपको दूसरे कलर से दिखाती हूँ, एक सेकेंड, अगर मैं आपको ये वाला हिस्सा निकाल देती हूँ तो मेरे पास क्या बचेगा बेटा, ये वाला बच जाएगा, तो हमें यही तो निकालना था, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब जो क्वेश्चन टू है वो बहुत ईजी है। क्वेश्चन ये लिखा मैं आपको बता देती हूँ। उसमें उन्होंने बोला कि हमने तीन सर्कल बनाए और सेंटर को उनको ज्वाइन किया हुआ है, तो जो उनके सेंटर से जो डिस्टेंस है वो उन्होंने दे रखी है और उन्होंने बोला है कि ये वाला जो हिस्सा है बीच वाला, ये इसका आपको एरिया निकालना है। तो ये तो बहुत ईजी है। पहले मैं इक्विलेटरल ट्रायंगल बन के आई है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया निकाल दूंगी, उसमें से बेटा ये तीन सेक्टर का एरिया माइनस कर दूंगी तो बीच वाला हिस्सा बच जाएगा, है ना। तो एरिया ऑफ, देखिए मैंने लिखा हुआ है area of equilateral triangle minus area of three sector. तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, root three upon four A square. बेटा ये जो साइड है ना आपकी, ये फोर्टीन फोर्टीन दी हुई है, ठीक है। तो ये आधा, ये रेडियस कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। अब देखिए फोर्टीन फोर्टीन वैल्यू पुट करी तो eighty four point seven seven आया। अब area of three sector, sector का theta upon three sixty pi r square होता है। इक्विलेटरल ट्राइंगल है तो ये साठ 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 सिक्सटी सिक्सटी का हो गया। जब आप कैंसिल आउट करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, तीन सेक्टर में थ्री से मल्टीप्लाई करके आपका आएगा सेवेंटी सेवन। और शेडेड एरिया निकालना है तो वो वही हो गया, इक्विलेटरल का ट्राइंगल जो था एट्टी फोर था एरिया और ये सेवेंटी सेवन है, इसमें से जब आप माइनस करेंगे तो आपका आंसर आएगा seven point seventy seven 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 centimetre square. ठीक है, आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब।